So, आज है वो दिन जिसके लिए मैं इंडिया आई थी और वो है पापा का रिटार्मेंड दे So, मैं सुबह सुबह तयार हो गई हूँ, मतलब तयार तो क्या होई हूँ तयार बस नॉर्मल हो गई हूँ सुबह का यह नाश्ता अगर गरम बन रहा है तो उसके बिना तो दिन नहीं शुरू किया जा सकता So, आज मैंने सोचा क्यों ना, ब्रेकफास्ट के लिए यह सारी चीज़े ले जाए So, मैं सारी चीज़ें ब्रेकफास्ट के लेके सीधे आ गई घर और उसके बाद हमने पोहे जले भी और समोसे का बढ़िया वाला नाश्ता किया और नाश्ता करने के बाद हम सब अगए रेडी जो यहाँ पापा जो है लास्ट टाइम ओफिस जाने के लिए रेडी हो रहे और आज पापा के ओफिस में प्रॉपर पापा का फैरवेल है सो हम सब वहाँ जाने वाले है और उन्होंने पूरी प्रॉपर पाण भी दिये सो से दान निकाल रहा है गाड़ी मेरी का नूरा नी भी होगई यह रेडी और यह रही ममी पापा के साथ जाने के लिए रेडी हमेशा की तरह सपोर्ट में और पापा लगा रहे है लोग और यह हूँ मैं तयार सो हम सबी लोग बढ़िया एकडम चका चक तयार होकर निकले और उस दिन था गुरुवार तो पापा ने का क्यों न पहले दादजी मंदिर होकर आया जाए घंवा में दादजी मंदिर बहुत प्रसिद्ध है आप कूगल कर सकते अगर आप नहीं पता है पापा की स्कूल मेरे पापा स्कूल में अकांटेंट थे एडुकेशन डपार्टमेंट में जिसमें बहुत सारी स्कूल आती थी तो सारी स्कूल में मिलकर एक जगर खटे होकर पापा को बिदाई समार हो दिया फेरेवल दिया So, हम सब यहां गए, और यहां जो है, अलग ही, कहना चाहिए, फीलिंग थी, अलग ही सारा माहूल था, क्योंकि यह उता है, हमारे लिए होता है कि हमारे पाप ओफिस ज़ा रहे है, हमारी ममी आफिस ज़ा है जब आप सच में उनके office में जाते हैं और उनकी व सारी image इज़ देखते हैं तो आपको मजा आजाता है या ममी गावी उन लोगों है पापा के साथ साथ और उसके बाद सारे लोगों ने पापा के बारे में धेर सारी बाते बोली, जो कि मैं रिकॉर नी गर सेक्ती maybe privacy issues and बहुत सारी चीज़े हैं और उसके बाद पापा को एक पूरा प्रशास्ति पत्र और सब कुछ मिला और उसके साथ में पापा को गेफ़ भी मिला एक बहुत बढ़ा सा सो ये सारी चीज़े हैं और उसके बाद वहीं पर था दाल बाफले लड़ू रायता, चुर्मा, सबका नाश्ता खाना, I mean, लंच, सॉरी मैं बहुत जादे एक्साइट हूँ चायद से बूलने में सो ये सब था और फिर उन्हीं लोगों ने जो टीचर्स थे, सब लोग थे उन्हों नहीं परसा और सब को चुआ और फिर पापा लास्टाइम बैठे अपने रूम में जाकर अपनी चेयर पे जहां वो बैटकर काम करते थे सो कनू भी बैठेगी पापा के साथ और हमने उस मोमेंट को कैप्चर कर लिया और पिच्चर भी खीची जो कि आप इंस्टेग्रांग पर आया होप देख चुके होंगे उसके बाद था लास्ट में एंड की पापा जहां वो जा रहे थे सो सब लोग लास्ट टाइम पापा से थोड़ा सा मिल रहे थे बात कर रहे थे लास्ट कर टाइम तरह से इमोशनल हो गया काफी लोग जो पापा से बहुत सालों से जुड़े क्यूंकि सेम ऑफिस में पापा को करेंब करीब 13-14 सालों हो चुके थे और उसके पहले की भी नौकरी बट सेम लोगों के साथ रह रहे की तोड़ा सा जाद हो जाते है पापा को वापस से माला पहनाई कि जाते है है अधे पुरी माला पहन के जा रहे हैं उसके पापा भी हैं काफी एमोशनल है कोदी अपनी माला वाला ही टीकटर वहते है और उप जो है हम सब बहार निकलेंगे और यहाँ पापा लास्ट टाइम अपनी जो कर्म प्लेस है उनका उसको उनोंने प्रणाम किया और उसके बाद हम लोग घर के लिए निकल गए सो मुझे ऐसा लगता है कि जब आतकी बहुत ही लंबी से नौगरी हो जाती है तो बहुत साही चीज़े उससे जुड़ी होती है बहुत सारा बहुत मिक्स फिलिंग होती है तो यहां उसी मिक्स फिलिंग का एक क्याना चाहिए उससे सारे लोग जोड़ रहे थे बाते कर रहे थे पुरानी चीज़ें आप कर रहे थे जो पापा का हमेशा समान कार में रखते थे वो लोग एमोशनल रहते हैं लास्ट टाइम हम सारी चीजे रखने हैं गाड़ी में और सब्सक्राइब बहुत ही अलग स्पेशल और इमोशनल मोमिंट था उन्होंने पापा की कार को भी मालाओं से सचा दिया था तो वह तोड़ा सा और अलग सा हो गया था और बस इस तरह सारे इमोशनल चीजों के साथ और एकदम ऐसा लग रहता हम कहीं पहुत ही पापा को सबसे दूर ले जा रहे टाइम से बट खुशी थी कि अब पापा का पूरा टाइम हमारा ओने वाना है और यहां जो है फाइनली ओफिस से पापा की बिगाई हुई और उसके बाद घर वाला मज बादा स्टाट रहा हुआ तो यहां मने डोल मंगाय थे हो और हमारे परिवार के सारे लोग इखटे हुए थे सो मैंने जो जैसा था वैसा ही रा सबकुछ डाला है तो जस्ट इंचोई पापा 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 हुआ पापा कर दो कर दो हुआ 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 है कि अपी कर दूदी है कि खुआ हमोगा प्रया है कि रधा क ही बाद कि एजई कि बाद कि एजए कि वझेए कि बाद कि वझे बाद कि वझे कि गर पर बहुत सारा डांस करने के बाद हमारे घर वालों ने चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे अपनी पापा को लेके अपनी फीलिंग्स बताई कि सारे घर के लोग, भूई मॉसी भावियां सब लोग और सब periphery बहुत सारा मजा किया तो यह overall बहुत मजा आया सब ने बाते शैइर की पापा के साथ पूरानी यादे शैर की आगे सब क्या प्लाने पापा को ले-क वह बूशेर किया तो ममी को बुला है कि आप भी बोलो फैमिली फंक्शन है जो कि वो व्लॉग में बहुत बहुत जल डालूगी लास्ट में मैं आई और मैंने सब का अभार पर दर्शन किया कि सब लोग एक कॉल पर मेरे इकटे हो गए और सब लोगों यहां सारी बाते की तो मैं वहीं सारी बाते कर लिए तब तक अपना ध्यान र